आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तैयारियाँ चल रही हैं। मतदाता सूची में गड़बड़ी का खेल भी चल रहा है। मतदाता केंद्र को गलत तरीके से बदलने और फर्जी मतदाता सूची पर कार्यवाही की मांग को लेकर खेरागढ़ तहसील पर प्रदर्शन किया गया। साथ ही जिला मुख्यालय पर बड़े प्रदर्शन की चेतावनी भी दी गई।
मतदाता सूची में गड़बड़ी और मतदान केंद्र को बदलने पर लोगों में गुस्सा व्याप्त है। गुस्साए लोगों ने खीरागढ़ तहसील पर प्रदर्शन किया। बड़ी संख्या में प्रदर्शन में लोग शामिल हुए, जमकर नारेबाजी की गई और धरना भी दिया गया। दरअसल मामला सैया विकासखंड का है। सैया विकासखंड के ग्राम पंचायत मुखरई के ग्राम सामंतापुरा के मतदाताओं को मतदान केंद्र संख्या 55 प्राथमिक विद्यालय मुखरई से हटाकर मतदान केंद्र चौवन प्राथमिक विद्यालय सामनपुरा में सम्मिलित कर दिया। इसी बात पर लोग गुस्से में हैं। लोगों का कहना है कि मुखरई में जब पहले से ही मतदान केंद्र था, फिर भला कई किलोमीटर दूर मतदान केंद्र पर उन्हें क्यों जोड़ा गया। इसके अलावा फर्जी मतदाता सूची बनाने पर भी लोगों में गुस्सा व्याप्त था। ऐसा आरोप लगाया गया है कि फर्जी तरीके से मतदाता सूची तैयार की गई, जिसकी जांच में भी ये बात साबित हो चुकी है।
विकासखंड सैया के अंतर्गत ग्राम पंचायत मुखरई के आज हजारों ग्रामीणों ने कुशवाहा महासभा के बैनर तले मेरे नेतृत्व में तहसील खेरागढ़ के मुख्यालय पर उप जिला अधिकारी खेरागढ़ को संबोधित ज्ञापन उनकी गैर मौजूदगी में कानून कानून को महोदय को दिया गया है, जिसमें हमारी दो मांग है। हमारी मांग ये है कि जो सहायक निर्वाचन कार्यालय के जो मतदाता के प्रभारी बनाए गए हैं, पवार जी करके हैं उनका नाम, उनके उनके द्वारा जिला निर्वाचन कार्यालय को एक फर्जी मतदाता सूची दी गई है और जो बाहरी लोग हैं उनके नाम उसमें अंकित हैं।
बड़े पैमाने पर सैया विकास खंड के कई गांवों में मतदाता सूची में गड़बड़ी की गई है। कुशवाहा महासभा ने ऐलान कर दिया है, यदि उचित कार्रवाई नहीं की गई फिर जिला मुख्यालय पर इससे भी बड़ा प्रदर्शन करेंगे।
हम ये चाहते हैं, एक तो जो सामंतापुरा के जो निवासी हैं वो अपने गांव से दो किलोमीटर से अधिक दूरी पर मुखरई गांव के अंदर वो लोग मतदान स्थल पर मतदान करने के लिए जाते हैं, जो कि नियम विरुद्ध है। और हमने ये मांग की है कि सामंतापुरा के अंतर्गत पहले से ही प्राथमिक विद्यालय और वहाँ मतदान स्थल है, तो वहाँ के जो स्थानीय निवासी हैं सामंतापुरा के, वो वहीं पर मतदान करें और बूथ स्थल उनका चेंज किया जाए। हमारी समस्याओं को लगातार प्रशासन नज़रअंदाज कर रहा है और ग्रामीणों का जो सब्र है उसका इम्तहान ना ले। हम लोग जल्दी एक बड़ा आंदोलन इसी एक फरवरी को जिला अधिकारी के आवास पर हम लोग करेंगे, जिसकी समस्त जिम्मेदारियां आगरा के पुलिस और प्रशासन की होगी।
आरोपों के घेरे में हरवान परमार हैं। तमाम आरोप हरवान परमार पर लगाए जा रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि जब फर्जीवाड़ा साबित हो चुका है, फिर वाला फर्जी मतदाता सूची क्यों नहीं हटाई जा रही है? साथ ही जब पहले से ही मतदान केंद्र मुखरई में था, फिर भला सामंतापुरा मतदान केंद्र क्यों पहुंचाया गया? इसके पीछे की मंशा ठीक नहीं मालूम पड़ती है। ऐसा लगता है कि मतदान वाले दिन गड़बड़ी के लिए सारा चक्रव्यूह रचा जा रहा है। आला अधिकारियों को हस्तक्षेप करना होगा, अन्यथा अनदेखी बवाल करा सकती है। त्रिस्तरीय पंचायत चुनावों की तैयारी जोर शोर से चल रही है। तारीखों का ऐलान नहीं हुआ, लेकिन उससे पहले ही मतदाता सूचियों में खेल करने का खेल शुरू हो गया है। मतदाता सूचियों में बड़े पैमाने पर फेरबदल किया जा रहा है। यही वजह है कि कुशवाहा महासभा के द्वारा प्रदर्शन किया गया और तमाम गंभीर आरोप लगाए गए। सवाल ये उठता है, जब इस बात को साबित किया जा चुका है कि मतदाता सूची फर्जी तरीके तैयार की गई है, फिर आला अधिकारी कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं? जिस तरीके से मतदाता सूची में गड़बड़ी की जा रही है, उसे देख लगता है कि चुनाव वाले दिन बड़ा बवाल भी हो सकता है, क्योंकि तमाम सारी गड़बड़ियां अभी से ही शुरू हो गई हैं। अपने साथी अखिलेश दुबे के साथ राकेश कनौजिया, Sea News Agra.